Welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Brightwell के न्यू अपडेट के बारे में, Brightwell नेविगेटर। Brightwell में कुछ नए अपडेट्स हुए हैं, जैसे कि आप अपना Brightwell ऐप ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह के नए ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। जैसे ही आप सेंड मनी पे क्लिक करेंगे होम में तो आपका बैलेंस शो होगा। तो यहाँ पे आप देखिए ये कुछ नए ऑप्शंस हैं, ये अपडेट करने के बाद आपके उसमें शो होंगे। अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया अपने Brightwell ऐप को तो आप सबसे पहले उसको अपडेट कर लें प्ले स्टोर या ऐप स्टोर में जाके। उसके बाद आपको कुछ नए ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पे आप देखिए send money to debit card, ये अपडेट करने के बाद आपका आएगा लास्ट ऑप्शन जो है, और ऊपर यहाँ पे ऑन डिमांड आता है, यहाँ पे टू बैंक अकाउंट आया है। तो ये सारे कुछ नए ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आप अपडेट कर लें। उसके बाद आपने क्या करना है, जो पहला ऑप्शन है टू बैंक अकाउंट, इससे आप western union के थ्रू और ऑन डिमांड पैसा भेज सकते हैं। जैसे कि ऊपर लिखा है transfer with Western Union and on demand can be found under to bank account now, जो पहला ऑप्शन है। दूसरा है कैश पिकअप। कैश पिकअप से अगर आप करते हैं तो कैश पिकअप में किसी भी western union की ब्रांच में जाके जिसे आप भेज दें रिसीवर वहाँ से पिकअप कर सकता है। Card to card, Brightwell to Brightwell and direct pay. Direct pay एक नया ऑप्शन यहाँ पे आया है। डायरेक्ट पे में आपने क्या करना है, अपना एक अकाउंट इसमें सेट कर लेना है। जब भी आपकी पेमेंट इसमें आएगी ऑटोमेटिकली उस अकाउंट में वो ट्रांसफ़र हो जाएगी डायरेक्ट पे वाले ऑप्शन से। ये एक नया ऑप्शन है, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। जितना hundred percent, fifty percent, sixty percent, जितना भी परसेंट आपको अमाउंट उसमें सेट करके आपने भेज देना है डायरेक्टली, उतना अमाउंट उस अकाउंट में चला जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना खुद का भी अकाउंट उसमें सेट कर सकते हैं डायरेक्ट पे में, और जैसे पेमेंट आएगी वो डायरेक्टली उस अकाउंट में चले जाएगी। एंड नेक्स्ट एंड जो लास्ट है वो है सेंड टू डेबिट कार्ड। तो जैसे आप इसमें किसी भी डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड की डिटेल इसमें डाल के उस डेबिट कार्ड में आप पैसा भेज सकते हैं, यानी आपके बैंक के खाते में ही जाएगा वो। तो यहाँ पे हम जानते हैं सबसे पहले western union से कैसे भेजेंगे। उसके लिए आपको पिन चाहिए। आपका जो western union कार्ड है उसका पिन आपको क्रिएट करना होता है। अगर आपने अभी तक क्रिएट नहीं किया है तो वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको कैसे क्रिएट करना है। अगर क्रिएट किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले देखिए टू बैंक अकाउंट, इस ऑप्शन में क्लिक करना है आपने। उसके बाद दो ऑप्शन आ जाते हैं, send on demand and send with Western Union. अगर western union से आप सेंड कर रहे हैं तो western union पे क्लिक करें सेकंड ऑप्शन पे। उसके बाद देखिए कंट्री एंड अमाउंट, आपने रिसीविंग कंट्री जहाँ पे आप पैसा भेज रहे हैं वो कंट्री आपने सेलेक्ट करनी है, सेलेक्ट पे क्लिक करके। एंड सेंड अमाउंट, कितना अमाउंट आप भेज रहे हैं वो आपने सेलेक्ट करना है और वो आपको आईएनआर में कन्वर्ट करके दिखा देगा। उसके बाद नेक्स्ट आपने गेट रेट्स पे क्लिक करना है। आपको एक्सचेंज रेट यहाँ पे शो हो जाएगा। देखिए एक्सचेंज रेट आपको यहाँ पे पूरा शो हो रहा है। सेंड अमाउंट कितना आप भेज रहे हैं, receiver amount and fees. Fees अभी थोड़ा बढ़ा दी है दो डॉलर, पहले तीन था अभी पाँच हो गया है। अभी टोटल कॉस्ट आपको नीचे यहाँ पे दिख रहा होगा। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
यहाँ पे है to protect yourself from fraud, तो यहाँ पे आपने इसको पूरा रीड कर लेना है ध्यान से। उसके बाद आपने एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे सेंडर इंफॉर्मेशन, तो यहाँ पे आपकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी, जैसे आपका name, email ID and date of birth. उसके बाद नीचे देखिए सेंडर एड्रेस, आपका एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर, कंट्री, जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे सारी आपकी डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे आप देखेंगे सेंडर बर्थ कंट्री, तो यहाँ पे आपने जो आपका बर्थ कंट्री है वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट रिसीवर इंफॉर्मेशन में क्लिक करना है। उसके बाद आपने रिसीवर की इंफॉर्मेशन फिल करनी है। रिसीवर इंफॉर्मेशन में आप देखिए सबसे पहले नेम फॉर्मेट, आपने नेम फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे। जैसे देखिए दो फॉर्मेट यहाँ पे आ रहे हैं, जो पहला फॉर्मेट है first name, middle name and last name, तो यहाँ पे फर्स्ट नेम डालना है, मिडिल नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है। नेक्स्ट आपने देखना है पर्पज, आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। देखिए क्रेडिट टू एनआरई अकाउंट, अगर आपका एनआरई अकाउंट है तो आप एनआरई अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो दूसरा ऑप्शन है family maintenance maintenance and saving, ये आप सेलेक्ट कर लें। एंड नीचे है additional information, receiver mobile number, country code, यहाँ पे देखिए कंट्री कोड आपने डाल लेना है, ऑलरेडी आ जाएगा क्योंकि आपने पहले ऊपर कंट्री सेलेक्ट कर रखी है। उसके बाद रिसीवर मोबाइल नंबर डालना है, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपने नेक्स्ट बैंक डिटेल पे क्लिक करना है। टू बैंक अकाउंट, नीचे है बैंक इंफॉर्मेशन, सबसे पहले आपने बैंक नेम, यहाँ से अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है, जो भी बैंक आपका है, इसमें सारे बैंक आ जाएंगे। अकाउंट नंबर डालना है, आईएफएससी कोड आपने इसमें डालना है। अगर आईएफएससी कोड आपको पता नहीं अपने बैंक का तो आप गूगल में भी सर्च कर सकते हैं उसको, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट रिव्यू पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे रिसीवर एंड कंफर्म ट्रांसफ़र, तो जो सेंडर एंड जो फाइनल रिसीवर है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे आ जाएंगी। आप स्क्रॉल डाउन करें, बैंक की डिटेल, ट्रांसफ़र डिटेल, एंड आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे आपने इस बॉक्स पे चेक करना है I have read and agree. उसके बाद आपने कंफर्म एंड सेंड पे क्लिक करना है। कंफर्म एंड सेंड पे क्लिक करने के बाद आप देखिए यहाँ पे आ रहा है please enter your card pin to continue. तो यहाँ पे जो फोर डिजिट का आपने पिन क्रिएट किया है अपना ब्राइटवेल कार्ड का, वो आपने डालना है। उसके बाद आपने ओके पे क्लिक करना है। अगर आपने अभी तक क्रिएट नहीं किया है, अपना कार्ड एक्टिवेट नहीं किया है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको एक्टिवेट कराना है। अगर आपने एक्टिवेट किया हुआ है तो आप पिन डालें, उसके बाद ओके करें। नेक्स्ट आप देखेंगे रिसिप्ट सक्सेस, ग्रीन टिक आ गया, आपका पैसा चला गया है। डाउनलोड रिसिप्ट कॉपी, यहाँ पे क्लिक करके आप रिसिप्ट को, रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे आपका ट्रैकिंग नंबर आ गया है, M T C N number, इसके थ्रू आप ट्रैक भी कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है वीडियो का। Sender and final receiver detail आपको इसमें दिख जाएगी। उसके बाद आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, इसमें आपकी sender detail, receiver detail, bank की डिटेल, ट्रांसफ़र डिटेल सब कुछ आपको शो होगा। स्क्रॉल डाउन करना है, उसके बाद आपने डन पे क्लिक करना है और दूसरी पेमेंट करनी है तो मेक अनदर ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस ब्राइटवेल का जो कार्ड पिन है वो ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ था। अगर आपका पिन नहीं क्रिएट हुआ है, आपके पास पिन नहीं है, तो आपने पिन कैसे क्रिएट करना है, आपने जाना है सिंपली सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपने माई कार्ड जो थर्ड ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आएंगे, चेंज पिन, अगर पिन चेंज करना है तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं आप पिन को। लॉक कार्ड, कार्ड को लॉक करा सकते हैं। अगर आपका कार्ड कहीं पे गुम वगैरह हो गया है तो आप यहाँ से कार्ड को लॉक करा सकते हैं। एंड तीसरा है एक्टिवेट कार्ड, जो तीसरा ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना कार्ड नंबर डालना है, री इंटर योर कार्ड नंबर जो आपके कार्ड में फ्रंट में है सिक्सटीन डिजिट वो डालने हैं। एक्सपायरी डेट, उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है expiry month and year, then create pin, आपने फोर डिजिट का कोई पिन क्रिएट कर लेना है। उसके बाद कंफर्म करना है, उसके बाद एक्टिवेट कार्ड पे क्लिक करना है, आपका कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा, आपके पास पिन आ जाएगा। उसके बाद आपने सेम वही प्रोसेस जो मैंने आपको पहले बताया था, सेंड मनी में जाके टू बैंक अकाउंट में जाके सारे डिटेल्स को फिल करना है और इसी प्रकार से आपने पैसे भेजने हैं western union के थ्रू। बाकी इसमें आपको और भी फीचर्स मिलते हैं, जैसे चेंज पिन, जो पिन आपने क्रिएट किया हुआ है अगर बाद में आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज पिन में क्लिक करके पिन को चेंज कर सकते हैं। अगर आपका कार्ड कहीं खो जाता है, गुम हो जाता है, तो आप लॉक कार्ड पर क्लिक करके अपने कार्ड को लॉक करवा सकते हैं। और एक्टिवेट कार्ड तो मैंने आपको बता दिया। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। Thanks for watching, bye bye, take care.